Hello friends, welcome to study with Crazy Guru. Friends, आज हम army GD, Agniveer army GD means general duty में सामान्य विज्ञान का जो टेस्ट सीरीज नंबर थ्री डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, टेस्ट सीरीज नंबर वन और टू जो है, मतलब इसका जो हम क्लास है उसका ला चुके हैं, तो बहुत सारे स्टूडेंट पसंद भी किए हैं, तो आप लोग यदि नहीं देखे हैं तो वहाँ से जाकर देख लीजिएगा। और ये जो है Practice Set नंबर थ्री है, और जितना क्वेश्चन बता रहे हैं सब आपका एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपका जो Agniveer Army GD में क्वेश्चन पूछे गए हैं, सेम टू सेम क्वेश्चन हम आपको यहाँ बताते हैं, क्योंकि क्वेश्चन का जो मतलब रिपीटेशन होता है उसी तरह रिपीटेशन होता है। तो बताए ना, क्वेश्चन बताएंगे, क्वेश्चन का आपका पूरा एक्सप्लेनेशन बताएंगे और ये भी बताएंगे कि क्वेश्चन किस तरह आपसे पूछे जाने की संभावना है। तो क्या करना है, वीडियो के अंत तक जुड़े रहिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और क्लास को दोस्तों के बीच शेयर कीजिए। जितना भी आपका दोस्त हो जो Agniveer Army GD में फॉर्म डाले हैं उनको मतलब बताइए study with Crazy Guru channel पर क्लास स्टार्ट हो चुका है, यहाँ आके आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, उससे पहले बता दें सिलेबस। देखिए, जनरल नॉलेज 15 क्वेश्चन आएंगे, सामान्य विज्ञान 15 क्वेश्चन, मैथमेटिक्स 15 क्वेश्चन और रीजनिंग से 5 क्वेश्चन, मतलब total number of question 15 question रहेंगे और वन क्वेश्चन टू मार्क्स का रहेगा, मतलब 100 मार्क्स का क्वेश्चन पूछे, पूछा जाएगा और इसमें निगेटिव मार्किंग भी है। क्या है? निगेटिव मार्किंग है, तो इसलिए क्वेश्चन आपको सही से सॉल्व करना है। स्टार्ट करते हैं। देखिए, आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन ग्रीन हाउस गैसों के योगदान का सर्वाधिक प्रतिशत बनाता है? तो ऑप्शन देखिए, ऑप्शन क्या है? ऑप्शन ए है ethane, methane, carbon dioxide, propane. तो ऑप्शन सी जो है ना करेक्ट आंसर होगा। तो बोलिए सर ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। ये क्वेश्चन भी भी आई है, क्वेश्चन पूछे गए हैं और आपसे पूछे जाने की संभावना है। निम्नलिखित में से कौन ग्रीन हाउस गैसों के योगदान का सर्वाधिक प्रतिशत बनाता है? तो देखिए, सबसे ज्यादा होता है जलवाष्प, ठीक है, जलवाष्प, जलवाष्प जो है ग्रीन हाउस के लिए मतलब सर्वाधिक प्रतिशत बनाता है, याद रखिएगा। जलवाष्प के बाद आपका आ जाता है सी ओ टू और सी ओ टू के बाद आ जाता है आपका एन टू ओ। बोले sir N two O, N two O means nitrous oxide, ठीक है। तो ग्रीन हाउस गैस के सर्वाधिक प्रतिशत के लिए जिम्मेदार है जलवाष्प, जिसे एच टू ओ भी बोलते हैं, ठीक है, जलवाष्प हो गया। उसके बाद सी ओ टू, सी ओ टू के बाद नाइट्रस ऑक्साइड मतलब एन टू ओ। लेकिन यहाँ पे क्या जलवाष्प का ऑप्शन है? नहीं है, इसलिए 36 का जो ऑप्शन सी है करेक्ट आंसर है। तो बताया ना, देखिए क्वेश्चन आपको इस तरह सॉल्व करना है, ठीक है। तो इसके बारे में दिखा दे, बता देते हैं, लेकिन थोड़ा सा और इसका आंसर देख लीजिए। देखिए, सामान्यतः वायुमंडल में सी ओ टू की जो मात्रा होती है पॉइंट थ्री परसेंटेज होती है। तो ये याद रखिएगा, एग्जाम में आपसे पूछे जाने की संभावना है, और पूछे जाने की संभावना नहीं, ये एग्जाम में आपसे पूछे जाएंगे, याद रखिएगा। तो वायुमंडल में सी ओ टू की प्रतिशत कितनी है? पॉइंट थ्री परसेंटेज है। उसके बाद बोलिए सर थोड़ा सा ग्रीन है, ग्रीन हाउस गैस के बारे में बता दीजिए। देखिए, ग्रीन जो ग्रीन हाउस गैस है ग्रह के वातावरण या जलवायु में परिवर्तन और अंततः भूमंडलीय उष्मा उष्मीकरण के लिए उत्तरदायी होता है, ये याद रखिएगा। इसमें सबसे ज़्यादा उत्सर्जन carbon dioxide, nitrous oxide, nitrous nitrous oxide बता दीजिए, बता ना दिया अभी इसका सूत्र क्या बताया है, एन टू ओ है। मीथेन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, वाष्प, ओजोन और बहुत सारे के कारण ग्रीन हाउस गैस मतलब सबसे ज़्यादा उत्सर्जन होती है। तो इतना क्वेश्चन आपके लिए महत्वपूर्ण है। एक क्वेश्चन बताए ना, एक क्वेश्चन आपको बताएंगे कम से कम चार या पांच क्वेश्चन के बराबर बताएंगे, ठीक है। तो थर्टी सिक्स का ऑप्शन जो सी है करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से जीवाणुओं को जीवित और अजीवित दोनों माना जा सकता है? मतलब कौन से जो जीवाणु है जिसे जीवित और अजीवित दोनों मान सकते हैं, तो उसे हम कोरोना वायरस मतलब वायरस बोलते हैं, कोरोना वायरस बोलते हैं, वायरस, क्योंकि आप कोरोना वायरस के बारे में जानते हैं ना, इसलिए हम मतलब आपको बता दिए, याद रखिएगा। तो उसको जीवित और अजीवित भी मानते हैं। यदि वो जीव, जीवित व्यक्ति के संपर्क में आ जाता है तो वो मतलब अपना प्रभाव, जो वायरस है अपना प्रभाव, प्रभाव दिखाना स्टार्ट कर देता है। कोरोना वायरस तो आप लोग देखते ही हैं, मतलब ये बीमारी के बारे में जानते ही हैं। तो थर्टी सेवन का क्या है, ऑप्शन डी जो है करेक्ट आंसर है। तो इसके बारे में जितना हो सके उतना हम आपको जानकारी दे देते हैं। देखिए, वायरस को सजीव एवं निर्जीव के बीच की कड़ी माना जाता है। क्या है, वायरस जो है सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी माना जाता है, क्योंकि इसमें दोनों गुण पाए जाते हैं। मतलब ये सजीव में भी रह सकते हैं, जीवित रह सकते हैं वायरस, और निर्जीव में भी रह सकते हैं। इसकी खोज आई बी इवानोव्स्की ने की थी। देखिए, इसकी खोज किसके द्वारा की गई थी, तो इवानो इवानोवस्की के द्वारा, इवानोवस्की के द्वारा वायरस की खोज की गई थी। उसके बाद बोलिए सर वायरस, तो वायरस के बारे में थोड़ा सा और बता दीजिए। देखिए <clears throat> वायरस, वायरस को हिंदी में विषाणु कहते हैं, ठीक है। अकोशिकीय क्या होता है, अकोशिकीय, अकोशिकीय अति सूक्ष्म जीव है, अति सूक्ष्म जीव है जो केवल जीवित कोशिकाओं में ही वंश वृद्धि कर सकते हैं। मतलब जीवित कोशिका में वो मतलब अपने आप को फैला सकता है, याद रखिएगा। ये नाभिकीय अम्ल और प्रोटीन से मिलकर गठित होते हैं। शरीर के बाहर या तो ये मृत समान होते हैं, परंतु शरीर के अंदर जीवित हो जाते हैं। देखिए, शरीर के बाहर जो है जो वायरस होता है वो मृत होते हैं, लेकिन जब शरीर में अंदर प्रवेश कर जाते हैं तो वो क्या हो जाते हैं, वो मतलब जीवित हो जाते हैं और अपना प्रभाव स्टार्ट कर देते हैं। इन्हें क्रिस्टल के रूप में इकट्ठा किया जा सकता है। एक विषाणु बिना किसी सजीव माध्यम के पुनरुत्पादन नहीं कर सकता। देखिए, एक विषाणु जो है ना, वो यदि उसको वृद्धि करने के लिए वो उसे मतलब जीवित सजीव के अंदर प्रवेश करना ही पड़ेगा। मृत सजीव से वो क्या कर सकता है, मतलब मतलब वृद्धि नहीं कर सकता है वायरस, याद रखिएगा। देखिए, यह सैकड़ों वर्षों तक सु सुसुप्तावस्था में रह सकता है और जब भी यह जीवित माध्यम या धारक के संपर्क में आता है तो उस जीव की कोशिका को भेद कर आच्छादित कर देता है और जीव बीमार हो जाता है। जैसे मैं कोरोना वायरस है, देखिए आपको मतलब आप सुनते हैं कोरोना वायरस के बारे में, वो है जो मतलब सैकड़ों वर्ष तक चलेगा, लेकिन जब वो जीवित मतलब व्यक्तियों के शरीर में वो प्रवेश करेगा तो वो अपना प्रभाव स्टार्ट कर देगा, इतना याद रखिएगा। तो उसके बाद आपका माइंड में आता होगा सर वायरस के कारण होने वाले जो महत्वपूर्ण बीमारी है उसके बारे में बता दीजिए। रेबीज है, खासरा है, पोलियो है, एड्स है, चेचक है, डेंगू है, इन्फ्लुएंजा है, हेपेटाइटिस है, उसके बाद मेनिजाइटिस है, ये सब याद कर लीजिएगा। मतलब आपको क्या करना, कॉपी में पेन डाउन कर लीजिए, कॉपी में पेन डाउन करके और याद कर लीजिएगा। वायरस से होने वाला रोग क्या है? रेबीज, खसरा, चेचक, डेंगू, इन्फ्लुएंजा, पोलियो, एड्स और बहुत सारी बीमारी है। तो ये आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देगा, क्वेश्चन पूछेगा निम्नलिखित में से कौन वायरस के कारण होने वाला बीमारी नहीं है, तो आपको तीन ऑप्शन देगा जो वायरस से होने वाला बीमारी नहीं है, तो आप सही से देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक फिल इन द ब्लैंक्स, एक लंबा इंटर, इंटर नोड है जो निचला हिस्सा या संपूर्ण डंठल बनाता है, तो उसे क्या कहते हैं बताइए? उसे हम भगदर कहते हैं, मतलब ऑप्शन जो डी है करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो इसके बारे में देख लेते हैं क्या है। देखिए भगदर जिसे एस्केप भी बोलते हैं इंग्लिश में, एक लंबा इंटरनेट होता है जो निचला हिस्सा या संपूर्ण डंठल बनाता है। तो देखिए ये सब क्वेश्चन जो है ना, ये सब क्वेश्चन आपको याद करने वाला क्वेश्चन है। ये सब क्वेश्चन एक बार देख लीजिएगा और ए, मतलब क्वेश्चन एक बार सही कर लिए ना, यहाँ से प्रैक्टिस कर लिए, क्वेश्चन आएगा वहाँ आप सही कर लीजिएगा। तो 38 का ऑप्शन जो डी है करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा अंग लाइपेज एंजाइम उत्पन्न करती है? तो कौन सा अंग है जो लाइपेज उत्पन्न करती है? ये वीवीआई क्वेश्चन है, अग्नाशय। अग्नाशय जो है लाइपेज जो एंजाइम है उसको उत्पन्न करती है। तो ये क्वेश्चन वीवीआई है, ठीक है, ये याद रखिएगा। और आपको बता दें लाइपेज जो है ना एक प्रकार का एंजाइम होता है जो वसाओं, जो वसा है, वसा के हाइड्रोलिसिस में सहायक सहायक होता है, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद थोड़ा सा और देख लेते हैं। देखिए अग्नाशय का कार्य लाइपेज एंजाइम का स्रावन करना होता है। यकृत, यकृत को इंग्लिश में लीवर भी बोलते हैं। यकृत के द्वारा पित्तो मतलब बाइट जूस बोलिए स्रावित होता है। आंखों में उपस्थित बैक्टीरिया विटामिन के टू का संश्लेषण करते हैं, ये याद रखिएगा। उसके बाद थोड़ा सा और लाइपेज के बारे में बता देते हैं। देखिए लाइपेज जो है एक प्रकार का एंजाइम है जो वसा को विभाजित, विभाजित करता है ताकि आंत जो है उन्हें अवशोषित कर सके। देखिए वसा को मतलब एकाएक ग्रहण तो नहीं ना कर सकता है, जैसे हम रोटी खाते हैं तो रोटी कैसे खाते हैं बताइए, रोटी तोड़ तोड़ के चबा चबा के खाते हैं। उसी तरह ना वसा को विभाजित करता है लाइपेज ताकि जो आंत है उसे अवशोषित कर सके। लाइपेज अपनी घ-, अपने घटक फैटी एसिड और ग्लिसरॉल अणुओं में ट्राइग्लिस-, ट्राइग्लिसराइड्स जैसे वसा को हाइड्रोलाइज्ड करता है और यह अग्नाशय द्वारा क्या किया जाता है, स्रावित होता है। तो इतना आप जा-, समझ जाइएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन, ए, मतलब, ए, क्वेश्चन 40 क्वेश्चन पे आते हैं। 40 क्वेश्चन है, किस प्रकार का रोगजनक जल, किस प्रकार का रोगजनक जल जनित बीमारी सार्स, सार्स का फुल फॉर्म क्या है? सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम का कारण बनती है। तो देखिए सार्स का भी फुल फॉर्म पूछ देगा, एस ए आर एस, याद रखिएगा। सार्स का full form S for severe, A for acute, R for respiratory और एस फॉर सिंड्रोम होता है। तो इतना आप समझ आइएगा, मतलब नोट कर लीजिएगा, ये क्वेश्चन आपसे फुल फॉर्म पूछ देगा। का कारण बनता है, तो कौन कारण बनता है? वायरस। और वायरस के कारण, वायरस के बारे में तो आपको हम अभी भी बता ही चुके हैं। तो 40 का ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है, ठीक है। क्या है? सार्स बीमारी एक जल जनित बीमारी है, मतलब जल से, अ, फैलने वाली एक बीमारी है सार्स, जो वायरस द्वारा होती है और इससे सुरक्षा, अ, ही इसे बचाव है, मतलब इससे जितना आप सुरक्षित रहिएगा उतना आप सेफ रहिएगा, ठीक है, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 41 क्वेश्चन है, फिल इन द ब्लैंक्स है, मतलब कौन सा बलों की एक ऐसी जोड़ी है जो परिमाण में बराबर, विपरीत दिशा में निर्देशित और सीधी दूरी या श्रेणी में विस्थापित रहती है, उसे क्या कहते हैं बताइए? उसे हम युगल बल कहते हैं। देखिए युगल बल मतलब ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। युगल बल जो होती है एक ऐसी जोड़ी होती है जो परिमाण में बराबर होती है, याद रखिएगा, परिमाण में बराबर और विपरीत दिशा में, मतलब ओपोजिट दिशा में होती है, निर्देशित होती है और सीधी दूरी या श्रेणी में विस्थापित होती है, मतलब सीधी दूरी में या, अ, श्रेणी में विस्थापित होती है, उसे युगल बल कहते हैं, ये याद रखिएगा। चलिए इसके बारे में देख लेते हैं क्या है। युगल बल एक ऐसी जोड़ी है जो परिमाण में तो बराबर होती है परंतु विपरीत दिशा में निर्देशित होती है और सीधी दूरी में विस्थापित होती है, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, 42 क्वेश्चन है, रसायन शास्त्र में साबुन फिल इन द ब्लैंक्स का लवण है। तो आपको पहले भी बता चुके हैं, साबुन जो है वसा एसिड का लवण है। ऑप्शन ए जो है 42 का ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो इसके बारे में देख लेते हैं क्या है। देखिए रसायन शास्त्र में साबुन वसा अम्लों का लवण है, ये वास्तव में वसा अम्लों के सोडियम या पोटेशियम लवण होते हैं, ये याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद थोड़ा सा और देख लीजिए। देखिए यदि कपड़ा धोने वाला साबुन बन, बनाना है, यदि आप कपड़ा धोने वाला साबुन बनाते हैं तो उसमें थोड़ा सोडियम सिलिकेट डालकर ठंडा कर टिक्कियों में काटकर उसे, ए, उस पर मुद्रांकन करते हैं, किसमें, जो कपड़ा धोने वाले साबुन होता है। तो इतना आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, 43 क्वेश्चन पे। 43 क्वेश्चन क्या है, संवहनीय बल क्या है, संवहनीय बल फिल इन द ब्लैंक्स में अनुपस्थित रहते हैं, मतलब अब्सेंट रहते हैं। तो संवहनीय बल, अ, बल जो है किसमें नहीं पाया जाता है बताइए, तो ब्रायोफाइटा में नहीं पाया जाता है। Option A is the correct answer, ठीक है। तो इसके बारे में देख लेते हैं क्या है। देखिए।
ब्रायोफाइटा में संवहनीय बंडल उपस्थित होते हैं, मतलब अनुपस्थित होते हैं। ए युग, युगम क्या है, ए युगम कोविद होते हैं। मॉस इसी श्रेणी में पादप है, इनको पादप जगत का एम्फीबिया भी कहा जाता है, ये याद रखिएगा, ठीक है। तो बोलिए सर थोड़ा सा इसके बारे में और बता दीजिए। देखिए क्या है, देखिए यहाँ पे ब्रायोफाइटा के बारे में देख लीजिए। देखिए ब्रायोफाइटा जो है वनस्पति जगत का एक बड़ा वर्ग है। इसके अंतर्गत वे सभी पौधे आते हैं जिनमें वास्तविक संवहन ऊतक नहीं होते हैं। जैसे क्या है एग्जाम्पल इसका, मोसेस है, हॉर्नवेट है और बहुत सारे जो है एग्जाम्पल है किसका, ब्रायोफाइटा का। तो समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए तो संवहनीय बंडल जो है अनुपस्थित होते हैं, तो आपको बता दिए ऑप्शन जो है ए फोर्टी थ्री का ए करेक्ट आंसर है ब्रायोफाइटा में। तो ब्रायोफाइटा के बारे में बता दिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं फोर्टी फोर क्वेश्चन पे। देखिए फोर्टी फोर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा हीमोग्लोबिन का एक प्राथमिक कार्य है? बताइए हीमोग्लोबिन का एक प्राथमिक कार्य क्या है? ऑक्सीजन का वहन करना। जब हम Practice Set कर रहे हैं ना, आपको सामान्य ज्ञान का कराते हैं, तो उसमें भी हम हीमोग्लोबिन के बारे में बता दिए हैं। तो यहाँ भी क्वेश्चन है, वहाँ भी हम आपको बता दिए हैं, तो वहाँ से भी आप देख सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा और हम आपको बारे में जानकारी बताते हैं। देखिए फोर्टी फोर का आंसर क्या है, हीमोग्लोबिन रुधिर में ऑक्सीजन का प्रवाह करता है। यह ऑक्सीजन से क्रिया करके ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाता है। 100 मिली रुधिर में 15 ग्राम हीमोग्लोबिन होता है। उसके बाद हीमोग्लोबिन के बारे में थोड़ा सा और बता देते हैं। देखिए हीमोग्लोबिन जो है, हीमोग्लोबिन का कार्य आपके रक्त में फेफड़ों से ऊतकों तक ऑक्सीजन का परिवहन करना है। कहाँ से कहाँ तक? देखिए फेफड़ों से ऊतकों तक ऑक्सीजन का परिवहन करना है। हीमोग्लोबिन आपके लाल रक्त कोशिकाओं में एक प्रोटीन है जो आपके शरीर के अंगों और ऊतकों तक ऑक्सीजन का ऑक्सीजन पहुंचाता है और आपके अंगों और ऊतकों से कार्बन डाइऑक्साइड को आपके फेफड़ों में वापस ले जाता है। तो हीमोग्लोबिन का आप जो है कार्य देख लिए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Next question forty, forty five question है, श्यानता के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? क्वेश्चन सही से पढ़िएगा, क्वेश्चन आपका सत्य पूछा है या असत्य पूछा है, सही से पढ़िएगा। तो यहाँ पूछा है कौन सा कथन असत्य है, तो देखिए जब चारों ऑप्शन देखिएगा ना, तो ऑप्शन डी जो है मतलब असत्य है, मतलब रॉन्ग है, याद रखिएगा। देखिए गैसों की श्यानता द्रवों से कम होती है, गैसों की जो श्यानता है ना द्रवों से कम होती है, तो ये सही है, याद रखिएगा। तापमान में वृद्धि के साथ गैसों की श्यानता इंक्रीज करती है, मतलब बढ़ती है, तो ये भी सही है। उसके बाद देखिए तापमान में वृद्धि के साथ द्रवों की संख्या, जो द्रवों की जो श्यानता है वो घटती है। देखिए तापमान यदि टेम्परेचर इंक्रीज करेगा तो गैसों की जो श्यानता मतलब विस्कोसिटी है वो बढ़ जाती है और द्रवों की जो श्यानता मतलब विस्कोसिटी है वो घट जाती है, तो ये सब याद रखिएगा, ठीक है। और देखिए यहाँ क्या है, दबाव में वृद्धि के साथ द्रवों की संख्या घटती है, नहीं बढ़ती है, तो इसीलिए ऑप्शन डी जो है मतलब इनकरेक्ट आंसर है, मतलब गलत क्वेश्चन है।
गलत ऑप्शन है। तो इसके बारे में देख लेते हैं क्या है। देखिए, श्यानता, श्यानता मतलब विस्कोसिटी इंग्लिश में बोलते हैं, किसी तरल का वह गुण है जिसके कारण तरल की विभिन्न परतों के बीच आपेक्षिक गति का विरोध होता है। दबाव में वृद्धि के साथ द्रव की संख्या घटती है। तो इतना आप समझ जाइएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 46 क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है देखिए, अमरबेल, अमरबेल जिसको क्या बोलते हैं, कसकुटा भी बोलते हैं, है मतलब अमरबेल जो है क्या होता है बताइए। तो अमरबेल जो है पूर्ण तना परजीवी होता है, मतलब ऑप्शन जो बी है 46 का ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो क्या है देखिए, अमरबेल जड़ विहीन पीले रंग का पूर्ण तना परजीवी है। इसके द्वारा उत्पन्न जो चुष्कांग है होस्ट पौधे के अंदर प्रवेश करके जाइलम तथा फ्लोएम से संबंध स्थापित करता है तथा भोजन, जल तथा खनिज लवण अवशोषित करता है। देखिए पौधे में जो आपका फ्लोएम है, फ्लोएम क्या करता है, फ्लोएम जो है भोजन को मतलब पहुंचाता है और जाइलम जो है जल और खनिज लवण को पौधे तक पहुंचाता है। तो इतना आप समझ लीजिएगा, पहले भी हम आपको बता चुके हैं। तो 46 का क्या है, ऑप्शन बी जो है करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी कोशिकाओं को आत्मघाती बैग कहा जाता है? तो ये तो क्वेश्चन आप सभी स्टूडेंट को पता होगा, इतना हम ए, मतलब सोच सकते हैं। लाइसोसोम को, लाइसोसोम को क्या कहा जाता है, कोशिकाओं के आत्मघाती बैग भी कहा जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। तो इसके बारे में देख लेते हैं क्या है। देखिए लाइसोसोम को कोशिकाओं की आत्मघाती थैलियां कहा जाता है, जिसमें पाचक एंजाइम, खंडित भोजन, कोशिकीय मलबा और बाह्य आक्रमणकारी जैसे जीवाणु जो है अंतर्विष्ट होते हैं। जब कोशिका क्षतिग्रस्त हो जाती है और प्रतिपूर्ति से परे होते हैं या पुरानी हो जाती है तो लाइसोसोम कोशिका को पचा लेता है। इसीलिए क्या कहा जाता है, इसलिए लाइसोसोम को कोशिका की आत्मघाती थैली भी कहा जाता है, याद रखिएगा। और जो लाइसोसोम है यह निषेचन में भी सहायक होता है। क्या, यह निषेचन मीन्स फर्टिलाइजेशन में भी सहायक होता है लाइसोसोम। तो इतना आप समझ आइएगा। 47 का क्या है, 47 का ऑप्शन ये करेक्ट आंसर है। ये क्वेश्चन आपका वीवीआई क्वेश्चन है। इसलिए बताएं study with crazy Guru channel आपका कितना क्वेश्चन किस तरह पूछे जाते हैं सब आपका यहाँ डिस्कस किया जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और क्लास को शेयर कर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 48 क्वेश्चन क्या है, विद्युत से लगी आग को बुझाने के लिए प्रयुक्त होता है। तो क्या प्रयुक्त होता है, ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा, कार्बन टेट्राक्लोराइड अग्निशामक। मतलब 48 का ऑप्शन डी जो है करेक्ट आंसर है। ये क्वेश्चन बहुत सारे एग्जाम में पूछे गए हैं, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। 49 क्वेश्चन है, निम्नलिखित यौगिकों में से किसमें आयनिक बंधन नहीं होता है? आयनिक बंधन नहीं होता है तो मीथेन में आयनिक बंधन नहीं होता है, कैल्शियम क्लोराइड में होता है, उसके बाद सोडियम क्लोराइड में होता है, पोटेशियम नाइट्रेट में होता है, लेकिन आपका मीथेन में नहीं होता है। तो यहाँ पे आयनिक बंधन नहीं है, क्वेश्चन पूछा था, क्वेश्चन सही से पढ़िएगा, पढ़िएगा, करेक्टली पूछा है या इनकरेक्टली वर्ड पूछा है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो देख लेते हैं क्या है। कैल्शियम क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड और पोटेशियम नाइट्रेट आयनिक बंधन है, जबकि मीथेन जो है एक सहसंयोजन बंधन है, सहसंयोजक बंधन है, यह आयनिक बंधन नहीं होता है, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन बल का मात्रक है? बताइए। इतना क्वेश्चन भी, भी मतलब क्वेश्चन है, क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा। तो न्यूटन, ऑप्शन ए जो है करेक्ट आंसर है, न्यूटन जो है बल का मात्रक है। उसके बाद बोलिए सर जूल, जूल जो है ऊर्जा और कार्य का मात्रक है, ऊर्जा और कार्य का मात्रक क्या है? जूल है। उसके बाद ओम, देखिए ओम जानते हैं प्रतिरोध, जिसे इंग्लिश में रेजिस्टेंस बोलते हैं, उसका मतलब ओम, ओम जो है प्रतिरोध का एसआई मात्रक है, याद रखिएगा। उसके बाद देखिए वोल्ट, वोल्ट जो है आपका विद्युत विभव और विभवांतर का एसआई मात्रक है, तो समझ गए होंगे। तो क्या है 50 का ऑप्शन ए जो है करेक्ट आंसर है। तो देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन जो है इसी तरह आपको हम पूरा डिस्कस करवाते रहेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप Agniveer Army GD का जो आप लोग तैयारी करते हैं तो वीडियो से जुड़े रहिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।